chandigarh के सेक्टर उनतीस में साइकिल पर छोले भटूरे बेचने वाले संजय राणा अपने साइकिल पर एक पोस्टर चिपकाते हैं कि वैक्सीनेशन करवाने के बाद आइए, अपना मैसेज दिखाइए और फ्री में छोले भटूरे खाइए। चंडीगढ़ में ये काफ़ी प्रचलित हुआ और चर्चा भी इस बात की हुई, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आज इस बंदोबस्त की, इस पहल की चर्चा हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मन की बात में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चंडीगढ़ के संजय राणा का अपने मन की बात में जिक्र किया और इस काम की भूरी भूरी प्रशंसा की। इस वक्त संजय राणा हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि साइकिल पर छोले भटूरे बेचने का काम करते हैं लंबे समय से, और उन्होंने लोगों में वैक्सीनेशन के प्रति उत्साह जगाने के लिए ये पहल की थी। कभी सोचा था आपने कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी आपका नाम लेंगे, पूरे देश के सामने आपका जिक्र करेंगे?
नहीं सर, ये नहीं सोचा, ये तो बात ही नहीं सोची, इतनी बड़ी लंबी बात थोड़ी सोची इतनी हो जाएगी। तो हमने तो अपनी तरफ से सेवा करी थी, चलो सेवा लगी लगी लेना थी। बच्चों ने कहा कि पापा आप भी एक प्लेट फ्री कर दो। बैक ये बच्चों ने बोला जी, बच्चे थे तीन, ये दो ये मेरे भाई के हैं, एक मेरे गुड़िया छोटी गाँव के शादी में, तो ये बैठे होते ना टीवी टावी देख रहे होंगे, तो ये लगा अक्सर कहना, और ये गुड़िया कहती पापा आप भी एक प्लेट फ्री खिला दे करो, जो वैक्सीन लगा के आए।
कैसे मन में आइडिया कैसे आया? क्या था
टीवी में कोई प्रोग्राम देख रहे थे, एक के साथ एक फ्री, या हिमाचल का एमएलए की फोटो आई, उसमें बाहर कमरे में लिखा था कि विदाउट वैक्सीन लाए मेरे कमरे में ना आए कोई, ऐसे वो न्यूज़ देख रहे थे मैंने। उसके बाद ये इसने देखा ना कोई फ्री के फ्री साथ, तो कहा कहता पापा जी आप भी एक प्लेट फ्री कर दो जी, वैक्सीन लगा के उसका देखो और उसको फ्री कर दो। फिर बच्चों ने मिसी ने कहा, कहती कर दो क्या होगा। फिर दो ढाई महीने से कर रखा जी हमने काम, पच्चीस तीस बंदे रोज आते हैं, उनको सलाह भी देते हैं भी अपने आगे भी बताओ, उनको भी लाओ। जहाँ मैं खड़ा होता हूँ छोले भटूरे बेचता हूँ वहाँ पे सबको तकरीबन मैंने सबसे पहले मैंने लाई वैक्सीन, लोग आ ही नहीं रहे थे, डरते लोग, फिर नहीं यार क्या है लोग कुछ हो, मैं कहा नहीं कुछ होता लाओ। कहता राणा पहले फिर तू लवाएगा, मैं कहा चलो मैं लवाया तो पहले, तो मैंने लो मैं लवा लाया जी पहले, फिर सब भेजे मैंने बाद में, फिर लाओ तब लगाएगा। पड़ोस पड़ोस भी ठीक है जी, मेरा मदद करता कोई।
अक्षत, तुम कौन सी क्लास में पढ़ते हो, कितनी उम्र है?
मैं सिक्स्थ क्लास में पढ़ता हूँ, मैं इलेवन ईयर्स ओल्ड का हूँ।
तो तुम्हारे दिमाग में कैसे आया ये बात कि छोले भटूरे फ्री खिलाएंगे तो वैक्सीनेशन लोग कराएंगे, कैसे आया?
हम टीवी देख रहे थे, हम तीनों भाई बहन, तो फिर एक बंदा बाहर के देश में जो वैक्सीन लगा के आ रहे थे उसे सामान फ्री में मिल रहा था। मेरे दिमाग में भी ये सवाल आया, मैंने पापा से बोला कि आप भाई ऐसा करो, जो इससे हमारे इंडिया में जो वैक्सीन लगाएंगे उसकी स्पीड भी बढ़ेगी और हमारा इंडिया हमारा इंडिया कोरोना के कहर से बहुत जल्दी वो घटेगा।
बहुत खूब। आपने भी कुछ सुझाव दिया था पापा को? क्या?
अम, मैंने बोला था जो वैक्सीन लगाएगी पापा को फ्री में छोले भटूरे खिला कर।
तो अक्सर तुम्हें लगता है कि इस तरह से यदि सब लोग आगे आएंगे, इस तरह से पहल करेंगे तो ज़रूर वैक्सीनेशन की रफ्तार बढ़ सकती है?
यस, सच्ची में बहुत बढ़ेगी रफ्तार।
तो आज प्रधानमंत्री ने आपके पापा का जिक्र किया, आप लोगों का जिक्र किया कि चंडीगढ़ में इस तरह से छोले भटूरे बेचने वाला एक व्यक्ति और उनके बच्चों ने सुझाव दिया और वो इतना अच्छी एक पहल कर रहे हैं, तो कैसा लगा आज?
मेरे को बहुत प्राउड फील हो रहा है हम सब फैमिली मेम्बर्स में और मेरे पापा में बहुत।
तो कभी सोचा था प्रधानमंत्री आप लोगों का नाम लेंगे?
मैंने बिल्कुल भी नहीं सोचा था, ये तो छोटी सी बात थी, पर वहाँ प्रधानमंत्री हमारा नाम कैसे लेंगे, तो आज ये सब हो रहा है।
तो राणा जी, आज कैसा लग रहा है, छोले भटूरे कितने सालों से बेच रहे हैं?
मुझे पंद्रह बीस साल हो गई, मेरे फादर करा करते पहले। हमारा पैंतीस चालीस साल पुराना काम है, पुश्तैनी काम ही हमारा छोले भटूरे। हम तड़का लगाते हैं, लहसुन प्याज टमाटर नहीं डालते। गाहक वैसे भी बहुत है हमारे पास, ऐसी कमी नहीं है, भगवान की दया से सब ठीक है काम। तो अब ये है कि दो तीन किलो मैदा ज़्यादा गूंद लेते हैं, वैक्सीन वाले जो आते हैं पच्चीस तीस बंदे, उनके लिए तो देना पड़ेगा ना।
तो आपने जो ये घोषणा कर रखी है कि वैक्सीनेशन करवाओ और फ्री में छोले भटूरे खाओ, आपने बताया कि लगभग तीस चालीस लोग हर रोज़ आ जाते हैं और चालीस रुपए की आपकी प्लेट है, इस लिहाज से आपको करीब करीब डेढ़ हज़ार रुपये हर रोज़ का एक खर्च बोझ पड़ रहा है। तो लेकिन क्या लगता है कि आपको कि इससे आपकी कोई आर्थिक स्थिति ख़राब हो रही है या खुशी होती है, कोई बात नहीं लोग खा रहे हैं तो लेकिन अच्छा काम हो रहा है?
आर्थिक स्थिति तो है ही, पर वैसे एक बात के लिए हम खिला रहे भी, हमें खुशी होती है भी चल कोई तो है खा रहे हैं, कोई गल नहीं खाने दो। इसकी वजह से कई मेरी वजह से लुआ के आए, फिर हम तो छोले भटूरे खाएंगे तब लुआ के चलो। कई गए हमारी मार्केट के लुआने, पाँच पाँच जने इकट्ठे आए, छः छः जने, फिर हम वैक्सीन लगा के आए। देखो तो खिलाना तो इस तरह नहीं, मतलब जो रखा हुआ तो रखा हुआ, जब तक जेब लॉ करेगी तो देंगे जी, जेब नहीं लॉ करेगी
तो जो लोग अभी नहीं वैक्सीन अभी भी नहीं लगवा पा रहे हैं या उनके लगाने से कोई हिचक है, डर है, क्या कहना चाहोगे?
उनके बारे में कहना चाहिए कि ये तो ऐसी डरने की तो कोई बात नहीं है जी। अपने वैक्सीन लगाओ, अपने परिवार को बचाओ, खुद को बचाओ, अपने परिवार को बचाओ और देश को भी बचाओ, और वैक्सीन जरूर लगाओ।
अक्सर तभी बच्चों के लिए वैक्सीन नहीं आई है, क्या लगता है जल्दी आ जानी चाहिए? डर लगता है क्योंकि तीसरी लहर भी आने वाली है।
बहुत जल्दी आ जानी चाहिए वैक्सीन, तीसरी लहर इंडिया में बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए। वैक्सीन सितंबर या अक्टूबर में बहुत जल्दी आनी चाहिए। और सभी बच्चों को मैं बोलता हूँ वैक्सीन से डरो ना और सारे बच्चे वैक्सीन लगाना हो।
अक्षत बड़े आत्मविश्वास के साथ बच्चों से अपील कर रहा है। आप आज प्रधानमंत्री से क्या कहना चाहेंगे? उन्होंने आपको उत्साह बढ़ाया, आप जैसे और कितने छोले भटूरे बेचने वाले इससे प्रेरित हो सकते हैं।
मुझे बड़ी खुशी है जी, प्रधानमंत्री जी ने जो मुझे आप दिखाया, बोर्ड नाम लिया मेरा, मेरे परिवार का नाम लिया। इतना सोचा नहीं था, चलो हो गया इतना, चलो बड़ी मेहरबानी और तो कुछ नहीं, मतलब ये सलाह देंगे कि वैक्सीन जरूर लगाओ। सरकार दे रही है फैसिलिटी, फिर भी लगा रहे लोग तो गलत।
अक्षत, आखिर में आप क्या कहना चाहेंगे प्रधानमंत्री जी को?
हम प्रधानमंत्री जी को कहेंगे कि आप सभी लोगों से बोलो कि वैक्सीन की स्पीड बहुत जल्दी बढ़े और सारे लोग वैक्सीन लगाएं।
शुक्रिया। तो आप देख सकते हैं कि एक छोटा बच्चा एक आइडिया देता है और उसके जो परिजन हैं वो उसको लागू करते हैं, समाज में एक संदेश जाता है और बात प्रधानमंत्री तक पहुंचती है। यानी कोई सकारात्मक पहल करने से पहले हमें कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि ये बहुत छोटी पहल है। एक छोटी पहल भी बड़े स्तर पर पहुंच सकती है और बात प्रधानमंत्री तक जाए और उसके बाद फिर वही बात पूरे देश में जाए तो अपने आप में ये गौरवान्वित करने वाली बात है। और ये छोटे बच्चे जिनकी वजह से ये आइडिया आया और फलीभूत हुआ और आज संजय राणा का नाम पूरा देश जान गया है, पूरे दुनिया में उनका नाम गया है, तो ये अपने आप में एक गर्व की अनुभूति है और सभी को इस तरह के छोटे-छोटे प्रयास करने चाहिए ताकि उसके बड़े नतीजे सामने आ सकें। कैमरामैन प्रदीप के साथ Rajesh Chauhan, Living India News, Chandigarh.